इस वीडियो में आपके लिए बताने वाला हूँ कि हम Google Photo में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं, जिससे कि हम जिन भी फ़ोटो या फिर वीडियो को एक अलग फोल्डर में रखना चाहें, उन वीडियो या फिर फ़ोटो को हम बहुत ही आसानी से उस नए फोल्डर में रख सकते हैं और हमें जब भी आवश्यकता पड़े तब हम उस फोल्डर को ओपन करके उन फ़ोटो या फिर वीडियो को देख सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो इस वीडियो में आपके लिए जो है सब कुछ डिटेल्स में बताने वाला हूँ कि आप Google Photo में एक नया फोल्डर कैसे बना सकते हैं और उसमें आप फ़ोटो या फिर वीडियो कैसे डाल सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कीजिए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Google Photo में एक नया फोल्डर बनाने के लिए हम यहाँ से Google Photo को ओपन करते हैं। Google Photo को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपके लिए कॉर्नर में है लाइब्रेरी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने एक ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर न्यू एल्बम का प्लस वाला, इस पर आप क्लिक क्लिक कर देना है। जब यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपका अपना जो फोल्डर का नाम जो भी रखना चाहते हैं उस फोल्डर का नाम यहाँ पर आपके जो है इंटर कर देना है। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर इस फोल्डर का नाम रखना चाहता हूँ सब्सक्राइब, तो मैंने यहाँ पर सब्सक्राइब टाइप कर दिया है। और इसके बाद यहाँ पर अब आपके लिए फ़ोटो सिलेक्ट करना है कि आप जो है किन किन फ़ोटो को इस फोल्डर में ऐड करना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं इस फ़ोटो को और इस फ़ोटो को इस फोल्डर में ऐड करना चाहता हूँ, इन दोनों फ़ोटो को, तो मैंने इन दोनों फ़ोटो पर क्लिक किया। अब यहाँ पर ये ऊपर लिखा है ऐड, इस पर मैंने क्लिक किया। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल में जो है सब्सक्राइब के नाम से एक फ़ोल्डर बन चुका है। अब यहाँ से हम बैक होते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है वो फोल्डर, ये देख सकते हैं आप, इसमें हमारे ये दो फ़ोटो हैं। अब यहाँ पर क्लिक करके आप जो है ऐड फ़ोटो पर क्लिक करके इसमें और भी फ़ोटो ऐड कर सकते हैं। और ये है शेयर वाला बटन, इस पर क्लिक करके आप इन फ़ोटो को या फिर इस फोल्डर को शेयर भी कर सकते हैं। यहाँ पर कॉर्नर पर आपके लिए थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप सिलेक्ट फ़ोटो कर सकते हैं, आप जो है किसी फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हैं, उसे डिलीट कर सकते हैं या फिर शेयर कर सकते हैं। और ये है एडिट एल्बम, एडिट एल्बम पर क्लिक करके आप जो है इस एल्बम को जो है एडिट भी कर सकते हैं, अपने फोल्डर का नाम चेंज कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर मान लीजिए आप जो है न्यू फ़ोटो या फिर जो ओल्ड फ़ोटो हैं, इस तरह से आप अपने फ़ोटो को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए जो दो एरो दिख रहे हैं इन पर आपके लिए क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप अपने हिसाब से जिन भी फ़ोटो को पहले देखना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं देखना चाहता हूँ रिसेंटली ऐड, तो इस पर मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर मैं जितने भी फ़ोटो को जो है ऐड करूँगा वही फ़ोटो मेरे लिए जो है सबसे ऊपर देखेंगे। और इसके बाद यहाँ से हम बैक होते हैं और यह है ऑप्शन, ऑप्शन पर क्लिक करके आप जो है फ़ोटो ऐड कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। और इसके बाद यहाँ पर नीचे है डिलीट एल्बम, तो इस पर क्लिक करके आप जो है आपने इस एल्बम को जो बनाया है इसे आप डिलीट भी कर सकते हैं।